जातीय भावना है। और ये मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ, ये पिचासी परसेंट समाज में कम है और जिसको हम तथाकथित पंद्रह परसेंट कहते हैं, उसके अंदर ज़्यादा है। सुधीर चौधरी ने सबसे पहले क्यों कहा कि दक्षिण अफ्रीका आरक्षण की वजह से हार गई? क्यों कहा उसने? बहुत सारी रचनाएं कर डाली, ग्रंथ रच डाले, लेखन कर डाला, पुराण बना दिए, जिससे अपने आप को वो श्रेष्ठ सिद्ध कर सके। जिनके सबसे ज़्यादा अंक होते हैं, अगर वो आरक्षित श्रेणी के हैं तो उनको वायुवा में सबसे कम मिलता है। इसका क्या मतलब है? आपने सूर्य कुमार को बैट्समैन सेलेक्ट कर रखा है, ऑलराउंडर नहीं है वो। आपने सेलेक्ट तो बैट्समैन किया है और भेजते आप उस ऑलराउंडर के बाद में हैं।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। देश में आजकल जातिवाद को लेकर बड़ी बातें हो रही हैं। राजनीति का यदि हम जिक्र करते हैं तो तब जातिवाद की बात होती है और अब तो cricket में भी जातिवाद की बातें होने लगी हैं। जातिगत राजनीति देश के लिए क्या बड़ा खतरा है या फिर जिस तरीके से जातिवाद की आजकल बात हो रही है, जातिगत राजनीति की बात हो रही है, ये आज के समय की मांग है। बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ सोशल वर्कर रहे, वामसेफ के अध्यक्ष रहे इंजीनियर शेषराज पंवार जी मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदुस्तान 24 पर।
धन्यवाद आपका भी और आपके सुनने वालों का भी जो मुझे सुनेंगे, तो मैं उसके लिए आपका आभारी हूँ।
जातिवाद को लेकर आजकल बड़ी बातें हो रही हैं, तो मेरा सवाल आपसे ये है कि जिस तरीके से ये लगातार जातिवाद का मामला बढ़ता जा रहा है, ये देश के लिए एक खतरा है या फिर आज के समय की मांग जातिवाद है, मतलब जातिवाद की खुलकर बात होनी चाहिए?
हाँ, सही बात है। ये आज की बात तो अलग बात है कि खतरा है या फ़ायदा है, ये तो अलग बात है, लेकिन पहले हमें जातिवाद को ही देखना होगा कि आया कैसे और क्यों आया। जाति ऐसे तो है नहीं कोई ऊपर से टपक के आ गई या, या ये एक समाज ने व्यवस्था बनाई, समाज के जिम्मेदार लोगों ने व्यवस्था बनाई जाति की, तो उस समय सोचना चाहिए था कि इसके फ़ायदे होंगे या नुकसान होंगे। जिन्होंने जाति बनाई उन्होंने विशेष रूप से अपने उद्देश्य के लिए इसका प्रयोग किया। और जातिवाद से पहले वर्णवाद है, वर्णवाद और जातिवाद ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुई चीज़ें हैं और ये बहुत पहले आई। भारत की सच्चाई है आज जाति, आप उसको नकार नहीं सकते। नुकसान और फ़ायदा वो तो बाद की बात है। सबसे पहले तो ये स्वीकार करना होगा कि जाति इस देश की सच्चाई है। ये नहीं होनी चाहिए वो अलग बात है, या होनी चाहिए वो अलग बात है, लेकिन ये सच्चाई है। और आज जिन परिस्थितियों की बात कर रहे हैं आप, तो ये तो मतलब उस समय की बात है जब मनुस्मृति लिखी लिखी और लागू की।
और किस लिए लागू की? भाई अपने एक वर्ग विशेष ने अपने वर्ग को अलग रखने के लिए उसको जाति का नाम दे दिया और फिर उसको श्रेष्ठ बनाने के लिए बहुत सारी रचनाएं कर डाली, ग्रंथ रच डाले, लेखन कर डाला, पुराण बना दिए, ये बना दिया, वो बना दिए, जिस तरह से जिससे अपने आप को वो श्रेष्ठ सिद्ध कर सके। और ये तो सच है कि भाई ये सबसे पहले प्रयोग किस लिए हुआ जाति का? इसलिए हुआ कि भाई वो उनके मतलब उनका वो श्रेष्ठता बनी रहे, उनका मिश्रण ना हो किसी के साथ में। उसमें कठोर नियम सबसे ज़्यादा वो बनाए गए कि भाई किसी भी तरह से जो उनके वर्ण की लड़की जो है वो इधर उधर ना चली जाए, उन, उनकी जाति की लड़की कहीं इधर उधर ना चली जाए, सबसे कठोर नियम उसके लिए बनाए गए। तो ये तो उस समय बनाना बात है और आज हम उसका परिणाम देख रहे हैं। और परिणाम क्यों देख रहे हैं? क्योंकि उस व्यवस्था से एक वर्ग विशेष को तो लाभ हुआ, लेकिन वो वर्ग विशेष की तो संख्या बहुत कम थी, उसको तो लाभ हुआ, लेकिन उसके अलग जो वर्ग हैं, वर्ण हैं, उनको तो नुकसान हुआ, उनको एक अवसर ही नहीं मिला कि वो मतलब खुल के अपना आगे वो बढ़ सकें, उनके आप ऊपर न नियम लाद दिए। तो जाति जिन्होंने बनाई पहले तो वही दोषी है। तो इसको तो ये देखना होगा ना कि जाति बनाना ही गलत था। अब उसके बाद आती है कि साहब जातियाँ का नुकसान और जातियों का फ़ायदा। अब जाति बनाने से नुकसान यही हुआ जैसा हुआ, सारे वर्णों को हुआ, लेकिन आपने एक ये भी व्यवस्था कर दी कि भाई सिर्फ युद्ध के मैदान में एक वर्ग वर्ग विशेष ही जाएगा और कोई जाएगा ही नहीं, तो उससे नुकसान हुआ। उससे सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि समाज का बंटवारा हो गया और समाज के बहुत बड़े हिस्से ने उसने कहा कि हमसे क्या फ़र्क पड़ता है, को को नरफ नरफ भय हमें हमें को लाभ, मतलब कोई भी राजा बने उनसे क्या फ़र्क पड़ रहा है उनको। तो उन्होंने उससे अपने आप को अलग कर लिया। नतीजा ये हुआ कि हम गुलाम होते चले गए, आपस के बंटवारे की वजह से, आपस में झगड़ने की वजह से हम गुलाम होते चले गए। हमने और लोगों को बुला लिया, उनको अपने सर पर बिठा लिया, उनके साथ उन अपने आपस में लड़ने के लिए उनका सहारा लेते रहे, उनका प्रयोग करते रहे। ये तो सच्चाई है कि मुग़लों को राजपूतों ने बुलाया, ये तो सच है। और ये भी सच है कि आपस की लड़ाई में राजपूतों की अंग्रेज़ों का प्रयोग हुआ, तो ये तो सच्चाई है। तो आपस की लड़ाई में फिर वो जातियों की बात आ जाती है। तो जाति नुकसानदेह है, इसमें कोई संशय नहीं है, लेकिन जाति आज एक सच्चाई है।
मतलब जिस तरीके की बातें होती हैं कि पिचासी परसेंट लोगों पर पंद्रह परसेंट लोग एक तरह से राज कर रहे हैं, तो मतलब ये सब जो है एक तरह से jaativad की देन है। मतलब अब कुछ लोग जागरूक हो रहे हैं।
देखिए, राज करने की बात जहाँ तक आप करते हैं, राज राजा का तो एक सिंबल होता है, राजा तो एक, राजा तो एक प्रतीक स्वरूप है, लेकिन उसके पीछे जो व्यवस्था कायम काम करती है, राज असली में उसका होता है। और ये कष्टकारी ये है कि राजाओं के टाइम में तो ये था ही, लेकिन ये लोकतंत्र में भी यही हो रहा है कि एक जो व्यवस्था है, जो एक वर्ण है, वो उसके लिए जो सही है वो लागू हो रहा है और वही राज कर रहा है, इनडायरेक्ट उसे कह सकते हैं, उसका ही राज है। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा पहली तो बात वहीं दिक्कत आई कि भाई जब संविधान बनने लगा तो व्यवस्थाएं होने लगी कि भाई इससे हमें कष्ट हुआ है, और संविधान सभा में जितने भी लोग थे उनकी सहमति से ही संविधान बना है। उन्होंने भरसक सब कुछ हुआ है, सारी चर्चाएं हुई हैं, वाद विवाद हुआ है कि इसका क्या होना चाहिए, इसको किस तरह से हैंडल करना चाहिए। तो उसमें आ, किसी एक भारत में जो व्यवस्था लाई गई वो ये है कि भाई शांतिपूर्ण तरीके से ट्रांसफ़र ऑफ पावर हो जाए, सत्ता जो है आम जन तक पहुंच जाए, संविधान में ये व्यवस्था की गई। अब उसको व्यवस्था को वहाँ जाने में भी लोग रुकावट पैदा करते हैं। और ये एक सच्चाई है कि सामाजिक उभार को हमेशा धार्मिक व्यवस्था से दबाया जाता है। ये भारत में ही नहीं, विदेशों में भी हुआ है, जर्मन में हुआ है, यूरोप में हुआ है, रोमन एम्पायर और वो सब जो है मतलब कैथोलिक और वो सब सारा का सारा उनका भी धर्म से माध्यम से उन्होंने कोशिश की है नियंत्रण करने की। लेकिन जैसे जैसे शिक्षा आती है, समाज में जागरूकता आती है, वो सब आहिस्ता आहिस्ता फेड आउट होने लगता है। अब अब ये जो जाति का प्रयोग तो हो गया हजारों साल से, अब उसके जो नुकसान थे अगर उन पर चर्चा होती है तो लोगों को कष्ट होता है, लोगों को कष्ट होता है। लेकिन ये तो सच्चाई है। अभी आप मतलब ओलंपिक में मेडल कौन लाता है? एक जाति विशेष लाती है, हमारे जाट भाई लाते हैं, गुज्जर लाते हैं, उसमें कुर्मी लाते हैं, तो वो तो एक सच्चाई है। और वो एक एक सिस्टम है हमारा समाज का, समाज का सिस्टम बन गया है। लेकिन इसमें संविधान के बाद सबसे ज़्यादा जो समस्या आई लोगों को, वो मंडल आयोग लागू होने पर आई। 1990 के बाद में इस देश का कोई भी नागरिक, जागरूक नागरिक मैं जिसे कह सकता हूँ, या पढ़ा लिखा नागरिक, या जो थोड़ा बहुत बुद्धि का प्रयोग करता है वो नागरिक, वो दो हिस्सों में बट गया है। एक वो जो आरक्षण का समर्थक करता है और एक वो जो आरक्षण का विरोध करता है। अब कहने को कुछ भी भाषण कुछ देते रहे, लेकिन ये सच्चाई है। समाज का हर एक व्यक्ति वो आ, समाज के आरक्षण के समर्थक है या विरोधी है। न्यूट्रल वाले तो शायद एक परसेंट भी नहीं।
मेरा सवाल आपसे ये है कि जिस तरीके से राजनीति में भी जातिवाद की बात होती है, जातिगत राजनीति मतलब देश के लिए कितनी हानिकारक है?
देखिए, जहाँ तक आपने राजनीति की बात की, हम डॉक्टर अंबेडकर को फॉलो करने वाले लोग, ज्योतिबा फूले को फॉलो करने वाले लोग हैं। लेकिन हमारा जो जातिगत आरक्षण जिसकी बात करते हैं आप, राजनीति की बात, पहले तो राजनीतिक आरक्षण की बात है। डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान में ये किया था कि भाई दस साल के लिए हम इसको कर रहे हैं और उसके बाद इसकी समीक्षा हो जाएगी। वो इसलिए था कि ये जो दबे कुचले लोग हैं, जो गरीब हैं या जिनके साथ जो सामाजिक भेदभाव होता है, वो अपने इस परिस्थितियों में जीत नहीं पाएंगे, इसलिए उनको आरक्षण दे करके आगे लाना चाहिए कि भाई समाज का एक हिस्सा इसमें से भी आ जाए। और वैसे तो इसके पीछे पूना पैक्ट है, 1932 की कहानी है। वो पूना पैक्ट जो है भारत लोक संविधान में नहीं हुआ, वो तो अंग्रेज़ों के साथ हुआ, क्योंकि वो सेपरेट इलेक्टोरेट दे रहे थे, पृथक निर्वाचन दे रहे थे, जिसको जिसके लिए गांधी जी ने भूख हड़ताल कर दी कि मैं पृथक निर्वाचन नहीं होने दूंगा, मर जाऊंगा। तो उस पर पूना पैक्ट हुआ, वो तो 1932 में हुआ, अंग्रेज़ों के साथ डॉक्टर अंबेडकर का हुआ। तो उसमें प्राविधान किया गया आरक्षण का। लेकिन वो इसलिए था कि भाई लोकतंत्र में ये व्यवस्था है कि समाज का हर एक अंग जो है वो अपना रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पर लाए। अभी इसको हमारा ऐसा मानना है, बामसेफ के जो सोशल वर्कर हैं उनका ये मानना है कि अब राजनीतिक आरक्षण की ज़रूरत नहीं है। ये शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब वाला आरक्षण भी हमें नहीं चाहिए और महिला वाला भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये हो रहा है कि जो आरक्षण के माध्यम से जो सीटें आ रही हैं वो ज़्यादा ही गुलाम बन करके आ रहे हैं पार्टी के, वो उसकी लाइन से बाहर नहीं जा पाते। व्यक्ति आदमी कोई चुन कर आता है वो उसका अधिकार होता है, लेकिन जो आरक्षण से जो चुन कर आ रहे हैं वो समाज के हित के लिए काम नहीं कर रहे हैं। इसलिए हम तो साफ कहते हैं कि भाई यार ये राजनीतिक आरक्षण तो ख़त्म हो जाना चाहिए। लेकिन दूसरे पे एक बात कहते हैं, जो नौकरी वाला जो आरक्षण है या शिक्षा वाला जो आरक्षण है उसमें कोई सीमा नहीं है, वो तब तक है जब तक बराबरी की भावना नहीं आ जाए। राजनीति उसमें क्या नाम, नौकरियों में उतने लोग ना हो जाएं जितना विभाजन है, या शिक्षण संस्थाओं में उतने लोग ना हो जाएं। लेकिन अभी देखते हैं कि साहब वो दुर्भावना से काम किया जा रहा है। आप आ, हम लोकसभा आयोग को ये मानते हैं कि वो निष्पक्ष काम करता है, लेकिन लोकसभा आयोग का आप देख लीजिए कभी भी परिणाम, जिनके सबसे ज़्यादा अंक होते हैं अगर वो आरक्षित श्रेणी के हैं तो उनको वायुवा में सबसे कम मिलता है। तो ये सीधे सीधे सिद्ध करता है, उसमें कोई बात ही नहीं है। आप सारे देखते हैं जितने जितने भी कांड हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में, शिक्षक भर्ती घोटाला है, उनहत्तर हज़ार लोग रख लिए, आरक्षण दिया नहीं है। तो अभी ऐसे मूर्ख लोग तो रह नहीं रहे भाई वैसे ही बर्दाश्त कर लें, वो विरोध भी करेंगे, वो अपनी बात भी कहेंगे। और ये जिसकी आप जिस cricket की बात कर रहे हैं, अभी आपको मतलब आपको तो पता है, आप मीडिया में हैं, सुधीर चौधरी ने सबसे पहले क्यों कहा कि दक्षिण अफ्रीका आरक्षण की वजह से हार गई, क्यों कहा उसने? वो कौन होता है ये कहने वाला? और आप उसको पता नहीं है कि जब तक श्वेत वो उन्होंने प्रतिबंध लगाया हुआ था, तो दक्षिणी अफ्रीका आज़ाद की, नेल्सन मंडेला ने आज़ाद कराई, तो वहाँ के जो वो खिलाड़ी हैं उनकी प्रतिभा को ना लो।
उन्होंने 25 साल तक 30 साल तक नहीं खेलने दिया अश्वेत खिलाड़ियों को, तो वो बहुत अच्छे थे। अगर उन्होंने अपनी बात रखी, और ये यहाँ नहीं हुआ, ये अफ्रीका में भी हुआ है, ये अमेरिका में भी हुआ है, तो सभी जगह हुआ है भाई। अगर मतलब वहाँ तो ये है कि और जगह तो खूनी क्रांति हुई है। हमारे भारत में तो ये व्यवस्था है कि भाई साधारण सिंपल तरीके से ट्रांसफ़र ऑफ पावर हो जाए, सबको अवसर मिले। तो, तो इसमें क्या बात है, प्रतिभा अगर है तो वो खेलने का उसका अवसर मिलना चाहिए। इसका क्या मतलब है, आपने सूर्य कुमार को बैट्समैन सेलेक्ट कर रखा है, ऑलराउंडर नहीं है वो, आपने सेलेक्ट तो बैट्समैन किया है और भेजते आप उस ऑलराउंडर के बाद में हैं, तो ये क्या मूर्खता की बात है। अब वो वो उसमें लोग फिर जाति की बात करने लगते हैं। अरे भाई जाति पहले तो बनाई क्यों, और बनाई एक सच्चाई है, दूसरे ये है कि खेल जहाँ तक है, खेल में तो निश्चित रूप से उसको अवसर मिलना चाहिए जो योग्य है। अभी आपने उसको कैप्टन बना दिया, सूर्य कुमार को ही, उसी को आपने टी ट्वेंटी का कैप्टन बना दिया, क्यों बना दिया? इसका मतलब वो लायक है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि भाई ये cricket जो है ना, चूँकि लोगों की भावना जुड़ी हुई है इसमें, ये जो व्यवस्था है, ये cricket का जो व्यवस्था है, बीसीसीआई जो है, वो ही बदमाशी है, पैसे का इधर हेरा फेरी है, अरबों खरबों रुपए का इधर से उधर है, बहुत कुछ है, सट्टा है, ये है सो है। अब उसमें भावनाएं बेचारों की जुड़ी हुई होती हैं। सारा देश जो है वो cricket का मैच देख रहा था पूरे दिन देख और निराश हुए।
ये जो विश्व कप अभी हाल ही में जो है समाप्त हुआ है, तो उसमें suryakumar yadav खेल रहे थे, तो हम लगातार सोशल मीडिया पर देखते थे। तो जो ओबीसी और sc/st समाज के लोग हैं वो तो खुलकर suryakumar yadav के समर्थन में थे, भले ही उनका प्रदर्शन जैसा ही हो, लेकिन जो अपर कास्ट के लोग हैं वो लगातार सूर्य कुमार पर निशाना साध रहे थे, तो ये क्या है?
देखिए ये वही है जो भावना है ना, दुर्भावना, वर्गीय भावना है, जातीय भावना है। और ये मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ ये पिचासी परसेंट समाज में कम है और जिसको हम तथाकथित पंद्रह परसेंट कहते हैं उसके अंदर ज़्यादा है। और वही जिम्मेदार है इसको बनाने का, वही जिम्मेदार है इसको, कंटिन्यूटी भी वही रखना चाहता है। ये पंद्रह परसेंट की हेडक है, वो इस व्यवस्था को बनाए रखना चाहता है। पचासी परसेंट तो चाहता है कि भाई जिसका अवसर है उसको मिले।
अभी इस cricket में हमने ये भी देखा है, सोशल मीडिया पर पढ़ा है कि वो जो अपर कास्ट के लोग हैं वो कह रहे हैं कि suryakumar yadav को लेकर कह रहे हैं कि गरीबों का भगवान, मतलब suryakumar yadav जो cricket खेलता है वो गरीबों का भगवान।
नहीं देखिए, suryakumar yadav की परफॉर्मेंस है, उसकी वो परफॉर्मेंस के बलबूते पर तो आपने लिया, कहीं कोई वोटिंग नहीं हुई थी बीसीसीआई में, या वहाँ यादवों ने नहीं कहा था कि भाई suryakumar yadav को ले लो, आपने ज़रूरी समझा तो लिया, लेकिन अगर आपने ले लिया उसको तो फिर उसका ड्यू उसको मिलना चाहिए था। उसके साथ ये दुर्भावना नहीं होनी चाहिए कि सातवें नंबर पर भेज रहे हैं आप उसको बैटिंग के लिए। अगर बैट्समैन है भाई, ऑलराउंडर होता ठीक था, आप उसे ऑलराउंडर ठीक है भाई, ऑलराउंडर जडेजा आ गया उसके बाद भेजिए, लेकिन ऑलराउंडर से भी पहले आप जो है मतलब जो है बैट्समैन को आप होल्ड में रख रहे हैं, जब उसके पास दबाव है कुल दस ओवर खेलने के लिए है तब उसे भेजेंगे आप, तो पहले तो उसकी समस्या यही थी उस दिन तो विश्व कप में तो भाई किसी तरह से मैं सारों को ऑल आउट तो ना हो जाए, किसी तरह पचास ओवर तो पूरे करें। अब वो दबाव में खेल रहा, सामने उसके सामने जो है बॉलर वो बैटिंग कर रहे हैं, वो आउट होते जा रहे हैं, तो फिर आप कहते हैं कि साहब उसने अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी। तो ये तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आपने जो है मतलब बहुत सारी कमियां हैं भाई। अगर आपके दोनों फास्ट बॉलर्स जो है सक्सेस हो रहे थे, रन भी नहीं दे रहे थे, तीन विकेट भी ले लिए थे, तो सबसे बड़ी मूर्खता तो कैप्टन की है कि आपने जडेजा भेजा क्यों, आप उसको कंटिन्यू करते, आपके पास एक बॉलर सिराज भी मौजूद था, आप उसको भेजते, आप फास्ट बॉलिंग और चार पाँच ओवर कराते, हो सकता है एक दो विकेट और झड़, गिर जाता तो ये रिजल्ट दूसरे होते। अब आपने सीधे वही तो, मतलब सोच करके कि साहब वो चूँकि ऑस्ट्रेलिया की स्पिन बॉलर चल गए तो आपने भी अपने स्पिन बॉलर लगा दिए और फिर उसमें वही अड़े रहे आप। तो ये cricket तो खैर मैं तो इसको गिल्ली डंडा कहता हूँ, लेकिन ये गिल्ली डंडा जो है लेकिन लोगों की भावना इससे जुड़ी हुई।
चलिए, तो शेषराज पंवार जी को आपने सुना। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।